Good morning all dear student, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. बच्चों आज का क्लास class 6 का मैथमेटिक्स बुक लेकर आए हुए हैं, तो आइए मेरे साथ बने रहिए। आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि video को अंत तक देखिए, समझिए और काफ़ी अगर अच्छा लगे, अच्छा अच्छा से अच्छा लगे तो हमारे channel को subscribe करेंगे और अच्छी तरह से पढ़ाई को जारी रखेंगे। आइए मेरे साथ बने रहिए और क्लास को शुरू करते हैं। बच्चों देख रहे हैं आपके पास क्वेश्चन क्या है कि प्रश्नावली 6.5 का अध्ययन करेंगे और ये कह रहा है जोड़िए। आपके पास है 3.576 प्लस 0.045 प्लस 7.3, तो इसको जोड़ेंगे कैसे? आप लोग जोड़ते हैं क्या, आप ऐसे लिख लेते हैं 3 5 7 6 लिखे, फिर आप इधर से लिखे 5 लिखे, 4 लिखे, 0 लिखे, ये 0 लिखे, फिर आप इधर से लिख देते हैं 3 लिखे, अब यहाँ 7 लिखे, ऐसे करके जोड़ते हैं। ऐसे जब जब जोड़ेंगे बच्चों तो ये आपका गलत हो जाएगा। इस तरह कदापि नहीं जोड़िएगा और अधिकतर आप लोग इसी तरह का जोड़ते हैं। लेकिन बच्चों आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि देखें, इस तरह से कभी नहीं जोड़िएगा। ये जोड़ने का क्या नियम है, क्या टेक्निक है, इसको देखते हैं। ये आप देखेंगे ये पॉइंट जो है, हर एक जगह जो पॉइंट है, तो पहले आप पॉइंट को लगा लीजिए। इस तरह बच्चों ध्यान रहे, पॉइंट आपका सब में है तो पॉइंट लगा लीजिए। यहाँ 3 है तो यहाँ पर 3 लिखिए, ये पॉइंट आ गया। ये 5 7 6 है, यानी कि 5 7 6। अब ये पॉइंट है तो ये मेरा पॉइंट है। आगे में 0 है तो यहाँ 0 लिखिए। अब यहाँ 0 है तो यहाँ भी 0 लिखिए। यहाँ 4 है तो यहाँ लिखिए। यहाँ 5 है तो यहाँ 5 लिखिए। अब यहाँ देखिए इसका भी पॉइंट है तो यहाँ पॉइंट रखें। ये आपका 7 है तो यहाँ 7 लिखिए। यहाँ आपका 3 है तो ये 3 दीजिए। बच्चों इस तरह से लिखा जाता है और इस तरह से आप जोड़ेंगे तो कभी भी आपका जोड़ गलती नहीं होगा। तो इसको कैसे बनाएंगे? 6 5 11 का 1 बच गया 1, 7 4 11 12 का 2 बच गया 1, 5 3 8 और 1 9, यहाँ पॉइंट है, पॉइंट लिखिए, 7 और 3 कितना हो गया 10। तो ये बच्चों आपका आंसर है। इस तरह से जोड़ा जाता है। आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बच्चों क्वेश्चन 2 नंबर देख रहे हैं क्या है कि इक्कीस पॉइंट सेवन है, तो देखिए यहाँ भी पॉइंट है, इसमें भी पॉइंट है और इसमें भी पॉइंट है। तो क्या नियम को लगाएंगे देख लीजिए। आप यहाँ से शुरू कर रहे हैं, ये पॉइंट 1 2 3 पॉइंट है, यानी 1 2 3 है। क्या करेंगे, 1 पॉइंट, 2 पॉइंट और 3 पॉइंट इस तरह दीजिए, है ना। और उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पॉइंट है, उसके बाद 7 है तो यहाँ 7 लिखिए, और पॉइंट के पहले कितना 21 है तो 21 लिखिए, ये हो गया। फिर यहाँ पॉइंट है और यहाँ 3 है तो पॉइंट के बाद यहाँ 3 लिखिए, और यहाँ 7 है और 1 है तो यहाँ 7 लिखिए, यहाँ 1 लिखिए। अब यहाँ पॉइंट है तो ये पॉइंट रहा। अब यहाँ 0 और 5 है तो यहाँ 0 लिखिए और ये आपका 5 है। इधर 2 है, यहाँ 4 है तो यहाँ 2 लिखिए और यहाँ 4 लिखिए। अब क्या करेंगे, इसको जोड़ दीजिए, 5 हो गया, 7 3 10 का 0 बच गया 1, 7 1 8, 8 2 10 और 1 कितना हो गया 11 का 1 बच गया 1, 4 1 5, 5 2 7 और 1 कितना हो गया 8। बच्चों आपका यहाँ खाली है तो यहाँ आप इक्वल करने के लिए आप 0 दे देंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। इसको हम बच्चों जोड़े, आप इस तरह जोड़ को बनाएंगे।
बच्चों देख रहे हैं आपके पास तीन नंबर क्वेश्चन है, एक सौ सत्तर दशमलव दो नौ, बीस दशमलव एक एक, पंद्रह दशमलव सात जीरो। तो इसको बनाएंगे बच्चों कैसे, इसको आप लिखिए, यहाँ हल लिखिए, ऐसे लिखिए। ये पॉइंट है, देखिए एक दो तीन है, तो तीन पॉइंट ऐसे ऐसे करके दे दीजिए आप अच्छी तरह से, यहाँ कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। अब पॉइंट के पहले दो नौ है तो यहाँ लिखिए दो और नौ लिखिए, उसके बाद जीरो सात एक है लिखिए जीरो सात एक लिखिए। फिर ये पॉइंट है, पॉइंट के बाद कितना एक एक है तो यहाँ एक और एक, ये सीधा में लिखिएगा बच्चों, याद रहे सीधा में लिखिएगा और इस तरह से लिखिए। अब ये पॉइंट है और सत्तर है, पॉइंट दिया सात और जीरो होता है सत्तर हो गया, पाँच है और एक है तो यहाँ लिखेंगे पाँच, यहाँ लिखेंगे एक। आप क्या करेंगे बच्चों, इसको जोड़ दीजिए, नौ एक दस का जीरो बच गया एक, सात एक आठ, आठ दो दस, दस और एक ग्यारह का एक बच गया एक, पाँच और एक हो गया छः, सात दो नौ एक दस का जीरो बच गया एक और एक हो गया दो। तो ये बच्चों आपका आंसर है। इस तरह से बच्चों बनाएंगे, ये परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। बच्चों आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों चौथा नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, आपके पास क्या है, कितना इसमें डायग्राम है, एक दो तीन कॉलम है, तीन कॉलम है तो वैसे बनाएंगे, तीन बिंदा दे दीजिए एकदम, और यहाँ लिखिए नियम से, यहाँ हल यानी हम शुरू कर रहे हैं। अब यहाँ देखिए पॉइंट के बाद सिक्स है, या पॉइंट के बाद आपका यहाँ सिक्स लिखिए, यहाँ फाइव है तो यहाँ फाइव लिखिए, सेवन है सेवन लिखिए, टू है टू लिखिए, ये हो गया। अब ये पॉइंट है तो पॉइंट ये रहा, ये फोर और जीरो है तो इसके सीधा में लिखेंगे फोर और इसके आगे में लिखेंगे जीरो, इस चीज़ को याद रखिएगा। उसके बाद फाइव टू एट है तो लिखेंगे यहाँ फाइव टू एट, ये हो गया। अब उसका सेवन यहाँ, यहाँ सेवन पॉइंट एट है तो यहाँ आपका सेवन हो गया और ये पॉइंट हो गया, ये आपका एट हो गया, यहाँ टू नाइन है, यहाँ लिखिए टू, ये लिखेंगे नाइन, क्योंकि यहाँ देखिए इकाई दहाई सैकड़ा है, इसमें इकाई और दहाई है और इसमें इकाई है, ये पॉइंट को आपको इक्वल करना है। यदि आप पॉइंट को इक्वल नहीं करेंगे तो ये हिसाब आपका गलत हो जाएगा। लेकिन आपको याद रहे अगर ऐसा हिसाब रहे और परीक्षा में पूछ दे तो आप क्या करेंगे, सर्वप्रथम आप पॉइंट को इक्वल कर दीजिएगा सीधा में, और जहाँ जहाँ उसके नीचे ऊपर में है इसको उसी सीधा में लिख दीजिए इकाई दहाई करते हुए। अब इसको जोड़ दीजिए, कितना होगा, इसको जोड़ना है तो नौ हो गया, दो का दो हो गया, आठ चार बारह, छः अठारह के आठ बच गया एक, पाँच पाँच दस सात सत्रह, एक अठारह के आठ बच गया एक, सात दो नौ एक दस का जीरो बच गया एक, आठ दो दस और एक कितना हो गया ग्यारह। बच्चों अगर आप ऐसा लिख सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप इसे इकाई दहाई सैकड़ा है तो यहाँ भी क्या करेंगे, यहाँ जीरो लगा दीजिए, इकाई दहाई सैकड़ा हो गया, यहाँ इकाई है इसको दो जीरो भी बैठा दीजिए। ये देखिए आपका सभी जगह से इक्वल हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। आप आगे यहाँ भी जीरो लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए सभी जगह से ये इक्वल हो गया, जहाँ खाली रहे वहाँ आप जीरो को बैठा दीजिएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों देख रहे हैं आपके पास दो नंबर क्वेश्चन क्या है कि रोहित ने एक थैला एक कॉपी और एक टॉर्च क्रमशः पंद्रह रुपया पच्चीस रुपया, पैंतीस रुपया पचास पैसा और पचहत्तर रुपया पचास पैसा में खरीदा। उसने कुल कितने रुपये खर्च किए? आपको कह रहा है बच्चों, क्या आपका नाम रोहित भी है? तो वो रोहित एक लड़का का नाम है जो कि बाजार से उसने क्या खरीदा, एक थैले को खरीदा, एक कॉपी खरीदा और एक टॉर्च को खरीदा। तो आप देखिए, अब कहता है कि उसने कितने रुपये की खरीदारी की, तो क्या करेंगे देखिए, अब यहाँ लिखेंगे, यहाँ पर लिखिए हल। बच्चों जब याद रहे कि आपको क्वेश्चन में देखें कि जब आपके पास कुल लिखा रहे तो क्या करेंगे, इसको video देखिए बच्चों और ये सॉल्व करने के बाद बताएंगे कि आखिर इसको कैसे बनाएंगे। तो क्या है, यहाँ लिखेंगे एक थैला का दाम, एक थैला का दाम कितना है बच्चों, एक थैला का दाम आपका कितना है, पंद्रह रुपया पच्चीस पैसा है। तो क्या लिखेंगे, पंद्रह रुपया पच्चीस पैसा है, ये आपका हो गया। अब कहता है एक कॉपी खरीदा, तो क्या लिखेंगे, एक कॉपी की कीमत, एक कॉपी की कीमत कितना है बच्चों, एक कॉपी की कीमत आपका पैंतीस रुपया पचास पैसा है, तो लिखेंगे पैंतीस रुपया पचास पैसा, ये हो गया। अब उसने टॉर्च खरीदा, तो क्या लिखेंगे, यहाँ लिखिए एक टॉर्च का दाम, ये भी लिख सकते हैं, कीमत लिखिए दाम लिखिए, दोनों बात बराबर है। कितना है उसका, पैंतीस रुपया पचास पैसा है, नहीं पचहत्तर रुपया पचास पैसा है, यहाँ लिखेंगे पचहत्तर रुपया पचास पैसा। यानी क्या कह रहा है बच्चों, एक थैला का दाम पंद्रह रुपया पच्चीस पैसा है, एक कॉपी का दाम पैंतीस रुपया पचास पैसा है और एक टॉर्च का दाम पचहत्तर रुपया पचास पैसा है। आपको कह रहा है बच्चों कि कुल, तो कुल का मतलब क्या होता है, सबको जोड़ दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। तो क्या करेंगे, यहाँ पर आपको कह रहा है कुल, इसको अंडरलाइन कर दीजिए। अब यहाँ लिखिए कुल कितने रुपये खर्च किए, यहाँ लिखिए कुल खर्च, कुल खर्च किए कितने किए, तो इसको क्या करेंगे, सबको जोड़ दीजिए। यहाँ रुपया रुपया है, यहाँ पर रुपया लिख दीजिए, यहाँ पाँच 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 है, यहाँ पाँच लिखिए, ये पाँच दो पाँच पाँच दस और दो बारह हो गया, बारह का दो बच गया एक, पाँच छः पंद्रह और एक सोलह का छः बच गया एक, सात और एक हो गया आठ, आठ और चार हो गया बारह। तो कितने की खरीदारी इसने किया, एक सौ छब्बीस रुपया पच्चीस पैसा की खरीदारी की। तो इसका आंसर क्या हो गया, एक सौ छब्बीस रुपया पच्चीस पैसा। तो ये आपका आंसर है। आइए बच्चों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों तीन नंबर क्वेश्चन क्या है कि मधुमिता पंद्रह किलोमीटर छः सौ मीटर टैक्सी से किया और पचपन किलोमीटर पैंतालीस मीटर रेलगाड़ी से तय किया और पाँच किलोमीटर दो सौ मीटर रिक्शा से तय की, तो मधुमिता द्वारा कुल तय की गई दूरी ज्ञात करें। तो ये कह रहा है, ये एक लड़की है मधुमिता, ये क्या क्या है, रेलगाड़ी से तय दूरी की, रिक्शा से तय की और टैक्सी से तय की।
तो वो कहते हैं कि वो उसने कितने दूरी की तय की, ये बताइए। तो बच्चों इसको कैसे बनाएंगे अच्छी तरह से देखिए। आपको कह रहा है यहाँ कुल, तो कुल का मतलब हो गया जोड़ें। तो बच्चे अधिकतर देखते हैं कैसे बनाता है। यहाँ पंद्रह किलोमीटर है तो यहाँ बच्चा लिख दिया पंद्रह, फिर लिखा यहाँ छः सौ, फिर लिखा ये छः सौ, फिर लिखा ये पचपन, फिर पचपन लिखा, फिर यहाँ लिखा पैंतालीस, ऐसे जोड़ते हैं, फिर लिखा यहाँ पाँच, फिर लिखा ये दो सौ, और ऐसे करके बच्चे जोड़ देते हैं, जो कि ये सरासर गलत है। इस तरह से नहीं जोड़ा जाता है। तो बच्चों इसे समझिए, देखिए कि कैसे इसको जोड़ते हैं। अधिकतर ये बच्चे जोड़ देते हैं, ऐसी गलती कभी नहीं कीजिएगा। आइए मेरे साथ बने रहिए और अच्छी तरह से देखिए। क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे हल, यानी हम कहानी को शुरू किए, ये बनाना शुरू किए कि कैसे सॉल्व करेंगे। क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे टैक्सी। क्या लिखेंगे, टैक्सी से तय की गई दूरी। कितनी दूरी तय की इसने, तो पंद्रह किलोमीटर। कितना दूरी तय की, पंद्रह किलोमीटर छः सौ मीटर। तो यहाँ ये लिखे छः सौ मीटर हो गया। अब उसने क्या किया, रेलगाड़ी से कितना, पचपन किलोमीटर पैंतालीस मीटर लिखेंगे। यहाँ पर रेलगाड़ी से लिखेंगे, रेलगाड़ी से तय की गई दूरी कितना है आपका, पचपन किलोमीटर पैंतालीस मीटर। लिखेंगे पचपन किलोमीटर और यहाँ लिखेंगे पैंतालीस मीटर। देखिए यहाँ पैंतालीस है, आपको इधर नहीं लिखना, आपको इकाई अंक से लेके लिखना है। अब कहता है क्या, उसने रिक्शा से तय की कितनी दूरी, पाँच किलोमीटर दो सौ मीटर। तो यहाँ लिखेंगे रिक्शा से तय की गई दूरी कितना है आपका, ये जो डॉट मारे बच्चों ऊपर में जो लिखा है उसी को लेकर पढ़िएगा, इसी डॉट का मतलब है। इसने कितना दूरी तय की, पाँच किलोमीटर दो सौ मीटर। तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, इकाई अंक से लेकर लिखेंगे पाँच किलोमीटर और दो सौ मीटर। बच्चों ये देखिए, ये इकाई के सीधा में लिखिए, ये दहाई के सीधा में लिखिए, और ये सैकड़ा के सीधा में लिखिए, और ये किलोमीटर रहेगा किलोमीटर में, फिर ये इकाई के सीधा में लिखिए और ये दहाई के सीधा में लिखिए। इसको लिखने का ढंग को यदि आप पकड़ लेते हैं तो आपका हिसाब solution हो जाता है। तो इस तरह से इसको बनाएंगे। अब इसको क्या करेंगे, अंडरलाइन दे दीजिए। अब ये क्या कह रहा है कि मधुमिता द्वारा कुल तय की गई दूरी ज्ञात करें। तो क्या लिखेंगे, कुल तय की गई दूरी, ये लिखेंगे, यहाँ इक्वल लिखेंगे। अब इसको जोड़ दीजिए, ये आपका मीटर में है तो यहाँ मीटर लिखिए, ये आपका पाँच और जीरो है तो ये आपका पाँच हो गया, ये चार है, छः दो आठ हो गया, ये किलोमीटर है तो किलोमीटर लिखिए, पाँच पाँच दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह के पाँच बच गया एक, पाँच एक छः और एक कितना हो गया सात, यानी इतने कितने दूरी तय की बच्चों, तो पचहत्तर किलोमीटर चार सौ पैंतालीस मीटर की दूरी तय की, जो कि आपका बच्चों ये आंसर हो गया। मधुमिता द्वारा तय की गई दूरी कितनी है, पचहत्तर किलोमीटर आठ सौ पैंतालीस मीटर। उम्मीद है बच्चों आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
बच्चों देख रहे हैं आपका चार नंबर क्वेश्चन क्या है कि एक थैले में पाँच किलोग्राम पाँच सौ ग्राम आलू है, एक किलोग्राम दो सौ पचास ग्राम टमाटर है और सात सौ पचास ग्राम प्याज है। तो ज्ञात कीजिए थैले में कितने किलोग्राम सब्जी है, आपको ये कह रहा है। तो आपके पास क्या क्वांटिटी है आप देख लीजिए। तो लिखेंगे क्या है, यहाँ लिखेंगे, यहाँ लिखिए हल, ये आपका शुरुआत हो गया। लिखेंगे आलू का वजन, यहाँ लिखिए आलू का वजन, आलू का वजन कितना है, पाँच किलोग्राम पाँच सौ ग्राम। यहाँ लिखिए पाँच किलोग्राम पाँच सौ ग्राम हो गया आपका, ये आलू हो गया। उसके बाद कहता है एक किलोग्राम दो सौ पचास ग्राम, एक किलोग्राम दो सौ पचास ग्राम ये क्या है आपका टमाटर है। तो यहाँ लिखेंगे टमाटर का वजन, टमाटर का वजन कितना है, एक किलोग्राम दो सौ पचास ग्राम। उसके बाद क्या है, प्याज का वजन, यहाँ लिखिए प्याज का वजन, प्याज का वजन कितना है, सात सौ पचास ग्राम। तो यहाँ लिखेंगे सात सौ पचास ग्राम। बच्चों ध्यान रहे, ग्राम ग्राम जहाँ रहे ग्राम में लिखिएगा, किलो जहाँ है किलो में लिखिएगा। अगर उल्टा पुल्टा लिखिएगा तो ये आपका गलत हो जाएगा, ऐसी गलती नहीं कीजिएगा। अब इसको अंडरलाइन दे देते हैं। अब क्या कहता है कि थैले में कितने किलोग्राम सब्जी हैं, तो यहाँ लिखेंगे थैले में कुल किलोग्राम सब्जी। अब कितना किलोग्राम है ये तो आप देखेंगे तब तो क्या करेंगे, इसको जोड़िए पहले, यहाँ ग्राम लिख दीजिए। अब यहाँ जीरो का जीरो लिखिए, पाँच और पाँच दस, यहाँ जीरो हो गया कितना हो गया, दस का जीरो बच गया एक, पाँच दो सात सात चौदह और एक कितना हो गया, पंद्रह हो गया। अब यहाँ किलोग्राम लिख दीजिए और यहाँ पाँच एक छः, छः एक कितना हो गया, सात किलोग्राम पाँच सौ ग्राम, यानी साढ़े सात किलोग्राम सब्जी आपके थैले में है, जो कि आपको निकालने के लिए कहा रहा है। तो इसको क्या किए बच्चों, इसको जोड़ दिए। जब टोटल कहे कुल कहे तो उसे जोड़ दीजिएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों देख रहे हैं आपके पास पाँच नंबर क्वेश्चन क्या है कि अभिजीत ने शर्ट के लिए दो मीटर पैंसठ सेंटीमीटर और पैंट के लिए दो मीटर पचपन सेंटीमीटर कपड़े खरीदा। तो ज्ञात कीजिए कि अभिजीत ने कुल कितने मीटर कपड़ा खरीदा। ये कहा रहा है अभिजीत एक लड़के का दाम है, उसने शर्ट के लिए कमीज खरीदा, कपड़ा खरीदा कितना, दो मीटर पैंसठ सेंटीमीटर और पैंट, यानी उस लड़का को शर्ट और पैंट की आवश्यकता है, तो शर्ट के लिए कपड़ा खरीदा दो मीटर पैंसठ सेंटीमीटर और पैंट के लिए खरीदा दो मीटर पचपन सेंटीमीटर। तो कहता है कि बताइए उसने कितने मीटर कपड़े की खरीदारी की। तो क्या लिखेंगे, यहाँ शुरू कीजिए, यहाँ लिखिए हल। हल का मतलब है हम हिसाब को शुरू कर दिए हैं। तो लिखेंगे शर्ट के लिए कपड़े, यहाँ लिखेंगे, लिखिए शर्ट के लिए कपड़े ये लिखेंगे। तो शर्ट के लिए कितने कपड़े हैं? शर्ट के लिए आपके हैं दो मीटर पैंसठ सेंटीमीटर, ये आपका लिखा हुआ है दो मीटर पैंसठ सेंटीमीटर है। और पैंट के लिए क्या लिखेंगे? लिखिए पैंट के लिए कपड़े कितने लिए, पैंट के लिए कपड़े, तो आप देख रहे हैं आपके पास दिखाई दे रहा है दो मीटर पचपन सेंटीमीटर, लिखेंगे दो मीटर पचपन सेंटीमीटर। और वो क्या कह रहा है कि कुल, यदि जिस हिसाब में यदि कुल रहे बच्चों तो उसको आप जोड़ दीजिएगा, यदि मीटर है तो मीटर में जोड़िएगा और सेंटीमीटर को सेंटीमीटर में जोड़िएगा। ऐसी गलती नहीं कीजिएगा कि मीटर और सेंटीमीटर को दोनों एक में जोड़ दीजिएगा। तो इसको यहाँ अंडरलाइन कर देते हैं। अब क्या करेंगे, कुल कितना मीटर कपड़ा खरीदा, तो यहाँ लिखेंगे कुल खरीदा गया कपड़ा, यानी कितना मीटर कपड़ा खरीदा, खरीद खरीदा गया कपड़ा, ये लिखे। तो क्या करेंगे, इसको सेंटीमीटर है तो यहाँ इसको सेंटीमीटर लिख लीजिए बच्चों, ये आपका हो गया। अब क्या करेंगे, पाँच और पाँच कितना हो गया, दस का जीरो बच गया एक, छः पाँच ग्यारह, एक बारह का दो बच गया एक, यहाँ मीटर है तो यहाँ मीटर को लिख लीजिए, और यहाँ दो और दो चार हो गया, और हाथ में जो बचा था उसको यहाँ जोड़ दीजिएगा। बच्चों आप देखिए आपका आंसर कितना हो गया, पाँच मीटर बीस सेंटीमीटर कपड़ा खरीदा। किसने? अभिजीत ने कपड़ा खरीदा। बच्चों ये जोड़ से है, ये दशमलव का जोड़ कैसे बनाते हैं, ये हिसाब देने का मतलब वही है कि आप दशमलव का जोड़ जानते हैं या नहीं जानते हैं। ये प्रश्नावली 6.5 का है, ये class 6 की पाठ्यपुस्तक से ये क्वेश्चन को ली गई है। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है बच्चों कि video को आप देखें कैसा लगा, video को पाते ही आप कमेंट करेंगे, क्योंकि ये 6.5 तक सारी एक्सरसाइज को हम सॉल्व कर दिए और इसके आगे की टॉपिक भी हम लगातार आपके साथ अपडेट करते रहेंगे। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि अभी आप हमारे channel AtoZ study point को subscribe कीजिए और अपनी पढ़ाई को बरकरार जारी रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching my video.